Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 7th of November 2023। तो गाइस आज है तारीख 7 नवंबर 2023 और है ट्यूसडे। आज की तारीख से जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बनेंगे उन सभी करंट अफेयर्स को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज़ मॉर्निंग में राइट टाइम 5 बजे आपको ये वीडियो इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन कौन समय पर वीडियो में प्रेजेंट हो चुका है नीचे लाइव चैट में ज़रूर से मेंशन करना। दोस्तों इस लेक्चर में हम लोग मेजरली Indian Express के ऊपर फोकस करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो भी हमारे बाकी सारे इंपॉर्टेंट सोर्सेस हैं, चाहे वो डाउन टू अर्थ हो, पीआईबी हो, हिंदुस्तान टाइम्स हो, सभी के न्यूज़ आर्टिकल्स को प्रॉपर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में कवर करते हैं। इस लेक्चर का एंड बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको मिस मत करना, क्योंकि वीडियो के लास्ट में डेली बेसिस पे आप सभी लोगों को MCQs की प्रैक्टिस करवाई जाती है। यानी कि पूरे लेक्चर को फुल कंसंट्रेशन के साथ में सुनना, लास्ट में टेस्ट मिलेगा उसको अटेम्प्ट करना। जो भी आपका स्कोर आएगा उसको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना। इससे आपके अंदर एक हाई कॉन्फिडेंस क्रिएट होगा कि हाँ वाकई में आज के सेशन से मैंने कुछ सीखा है, और आप एग्जाम के लिए तैयार रहोगे क्योंकि आप डेली बेसिस पे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हो, आपकी डेली बेसिस पे वो हैबिट बन रही है। बाकी इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो फटाफट टेलीग्राम पर जाओ, वहाँ पे जाके फिर से लिखना है आपने Deepak Yadav Education यूपीएससी, ये आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो आप इंस्टाग्राम पर भी जा सकते हो, वहाँ पर भी लिखना है Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे ऑलरेडी 13,000 से ज़्यादा फॉलोअर्स जुड़ चुके हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट से सेशन को। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज के पूरे के पूरे लेक्चर में सबसे ज़्यादा जो न्यूज़ में चीज़ें हैं वो हैं हमारी जगह, अलग अलग की प्लेसेस। तो हर एक प्लेसेस को प्रॉपर मैप के साथ में समझाऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। सबसे पहला आर्टिकल बात करता है मायन सिविलाइजेशन के बारे में। तो मायन सभ्यता अभी रिसेंटली चर्चा में आई है। अब दोस्तों आपको पता होगा हर एक आर्टिकल में आपको खबर भी बताऊंगा कि आखिरकार यहाँ पर ये चर्चा में क्यों है, लेकिन वो खबर इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। खबर एक जरिया है इंपॉर्टेंट चीज़ को कवर करने का। तो जैसे अभी रिसेंटली जो मैक्सिको के आर्कियोलॉजिस्ट हैं उन्होंने हाल ही में एक टेम्पल के कुछ रिमेन्स खोजे हैं उन्होंने, और वो जो टेम्पल के रिमेन्स मिले हैं दोस्तों, वो जो मंदिर बनाया गया था उस समय पर, वो कहीं ना कहीं मायन सिविलाइजेशन में उस समय के जो लोग थे, उस सभ्यता के जो लोग थे, उनके एक गॉड हुआ करते थे जिनका नाम है कुकलकन, ठीक है, कुकलकन। तो यहाँ पर ये गॉड को ऑनर करते हुए, उनको सम्मानित करते हुए एक टेम्पल था, उस टेम्पल के रिमेन्स रिसेंटली मिले हैं, इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। तो ये चीज़ अब हमारे काम की नहीं है। काम की चीज़ क्या है? मायन सिविलाइजेशन क्या थी ये मायन सभ्यता, ये आपने जानना जरूरी है। और इस साल तो 3-4 बार मायन सिविलाइजेशन न्यूज़ में आ चुका है।
ठीक है, तो मायन सिविलाइजेशन दोस्तों इसका ओरिजिनेशन कब कहाँ पे होता है? यूकाटन पेनिनसुला में, लगभग 2600 बीसी के आसपास की बात कर रहे हैं। यानी कि यूकाटन पेनिनसुला कहाँ पे है, फटाफट ये देख लेते हैं पहले। ये हम आ गए हमारे आ, अमेरिका की साइड में, ऊपर यूएसए है, नीचे मैक्सिको है, आपको दिख रहा होगा। मैक्सिको से नीचे आओगे तो कुछ छोटी छोटी और भी कई सारी कंट्रीज़ हमको नज़र आती हैं। ठीक है, तो ये यूएसए हो गया, ये मैक्सिको हो गया, नीचे आपको कई सारी छोटी छोटी कंट्रीज़ नज़र आ रही होंगी। ठीक है, अब दोस्तों यहीं पर जो एक छोटा सा हिस्सा निकला हुआ है मैक्सिको का, ये वाला, यही कहलाता है यूकाटन पेनिनसुला। पेनिनसुला बेसिकली वो रीजन होता है जो कि तीन जगह से पानी से घिरा हुआ होता है। ये आप देख पाओगे ये पर्टिकुलर रीजन तीन जगह से समुद्र से घिरा हुआ है, ये पेनिनसुला कहलाता है। ठीक है, तो यहीं से कह सकते हो इसी यूकाटन पेनिनसुला से क्या होता है, ये मायन सिविलाइजेशन की शुरुआत होती है, इस सभ्यता की स्टार्टिंग होती है, यहीं से ये ओरिजिनेट हुआ। ठीक है, तो लगभग 2600 बीसी की बात है। उसके बाद ये अपने उच्च लेवल पर पहुंच गए 25 टू 250 एडी के आसपास। ठीक है, कहाँ पर? मैक्सिको में, जो स्पेशली जो सदर्न मैक्सिको है आज का वो वाला। मैक्सिको के अलावा ये जो सभ्यता है, इस सभ्यता के जो लोग हैं वो Guatemala, northern Belize, western Honduras, इन सब जगह पर फैल गए। ये सारे अलग अलग देश आसपास में ही आपको देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि ये यूकाटन पेनिनसुला हो गया, इसके नीचे ग्वाटेमाला हो गया, ये होंडुरस हो गया, तो ये सारी कंट्रीज़ आपको पास में देखने को मिलेंगी। यहीं पर बेलीज भी आपको दोस्तों नज़र आता है। ठीक है, तो इन सब कंट्रीज़ में थोड़े थोड़े हिस्सों में जो यह यूकाटन पेनिनसुला है, ये सभ्यता जो है वो काफ़ी तेज़ी से फैल चुकी थी। मैं आपको बता दूं, जो लोग उस समय के हुआ करते थे, उनकी गणित जो है, उनकी जो मैथ्स है वो बहुत ही ज़्यादा शानदार हुआ करती थी, काफ़ी स्किल पर्सन हुआ करते थे। कैसे? तो आप ये इमेजिन करो, उस ज़माने में जहाँ पर कोई भी ऐसा टूल नहीं था जिससे कैलकुलेशन की जा सके प्रॉपर, लेकिन फिर भी इन्होंने टेम्पल पिरामिड्स बनाए, अलग अलग पैलेसेस बनाए, ऑब्जर्वेटरीज बनाई, बहुत ज़्यादा डेकोरेटेड आर्किटेक्चर्स उन्होंने तैयार करे। और जो फार्मर्स हुआ करते थे उस समय के, उस वो भी बहुत ज़्यादा स्किल हुआ करते थे, उनके पास में बहुत सारा टैलेंट हुआ करता था। कैसे पता चला कि भाई उस समय पर जो लोग हैं, मैं देखो जो ग्राउंड वाटर था, जो पानी प्रेजेंट था वो कम था, ठीक है, पानी की कमी हुआ करती थी, तो उन्होंने रेन वाटर हार्वेस्ट बना रखा है उस समय का, रेन वाटर स्टोरेज बना रखा है जहाँ पे बारिश का पानी स्टोर करके उसको यूज़ किया करते थे। ये स्किल्स बहुत पहले यहाँ पर वो यूज़ कर चुके हैं। तो ये जो मायन सिविलाइजेशन के लोग हैं, इतने सारे स्किल्स हुआ करते थे। साथ ही साथ में कुछ जो बुनाई कढ़ाई करने वाले लोग हैं, पॉटर्स वगैरह थे, जो यहाँ पर कह सकते हो कुम्हार थे, मिट्टी के सामान बनाते थे, उनका भी एक अलग ही लेवल पर कह सकते हो टैलेंट हुआ करता था। इतना ही नहीं, आपने ये सुना होगा आज से कई साल पहले कि भाई 2012 में दुनिया ख़त्म होने वाली है। ऐसा सुना होगा कि भाई 2012 में दुनिया ख़त्म हो जाएगी, ऐसी न्यूज़ आ रही थी 2012 से पहले। इसके ऊपर पिक्चर भी बन गई थी 2012 के नाम से। अब वो पता है उसके पीछे का कारण क्या था? वो कारण कहीं ना कहीं मायन सिविलाइजेशन के लोगों से जुड़ा हुआ है। क्या जुड़ा हुआ है मैं आपको बताता हूँ। मायन सिविलाइजेशन के लोगों की मैथ्स, उनकी गणित इतनी शानदार हुआ करती थी कि इन्होंने आने वाले समय का, उस समय पर अपने आने वाली पीढ़ी के लिए कई सौ सालों तक का पूरा कैलेंडर तैयार कर लिया था। पूरा कैलेंडर आगे भविष्य तक का तैयार कर लिया था। और इनका कैलेंडर यहाँ पर तैयार करके इन्होंने 2012 में वो कैलेंडर ख़त्म कर दिया।
ठीक है। और 2012 के बाद सोचा इन्होंने भाई जो हमारी आगे की पीढ़ी आती रहेगी वो इस कैलेंडर को आगे बनाती हुई चलेगी। 2012 में इन्होंने कैलेंडर को बनाना रोक दिया। अब 2012 में हमको यहाँ पर बिल्कुल अंत देखने को मिला, एंड देखने को मिला। तो जब यहाँ पे मायन सिविलाइजेशन का कैलेंडर ओपन किया गया तो 2012 के आगे dot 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 लगा हुआ है। लोगों ने यहाँ पर इसका एक न्यूज़ बना दिया कि भाई 2012 के बाद में जो पूरा वर्ल्ड है वो यहाँ पर ख़त्म होने वाला है। तो आप ये इमेजिन करो कि ये भी जो पूरा बकवास उड़ा था बहुत ज़्यादा, वो सब यहाँ पर कहीं ना कहीं मायन सिविलाइजेशन से ही काफ़ी ज़्यादा लिंक था। दोस्तों इतना ही नहीं, इन्होंने यहाँ पर जो पेड़ होता है, पेड़ से, पेड़ की जो छाल होती है उससे पेपर बनाया। पेपर के ऊपर यहाँ पर उन्होंने राइटिंग भी की, उनकी अलग से बुक्स हुआ करती जिसको यहाँ पे कॉर्डिसिस के नाम से जानते थे। ये सारे काम यहाँ पे मायन सिविलाइजेशन ने उस समय पर करके दिखाए, ठीक है। अब बात करें थे यूकाटन पेनिनसुला की, तो यूकाटन पेनिनसुला अभी मैंने आपको मैप में दिखाया एग्जैक्टली किस तरीके से वो नज़र आता है। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल भी हमारा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। बात करेंगे गैलापेगोस आइलैंड्स के बारे में। अभी काफ़ी चर्चा में यह आइलैंड्स हमको देखने को मिल रहे हैं। तो जो हमारे साइंटिस्ट हैं, उन साइंटिस्ट ने हाल ही में दो नए प्रकार के जो कोरल रीफ्स होते हैं, जो समुद्र के अंदर में रंग बिरंगी जीव देखने को मिलते हैं, वो फाउंड करे हैं। साथ ही साथ में दो सी माउंट्स भी यहाँ पे फाउंड करे गए हैं। कहाँ पर ये सब कुछ पाया गया है? गैलापेगोस आइलैंड्स पर। इस वजह से एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से गैलापेगोस आइलैंड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, स्पेशली ज्योग्राफी के लिए। तो कहाँ पर ये स्थित हैं? पैसिफिक ओशन में ये स्थित हैं। इक्वाडोर नाम का जो देश है साउथ अमेरिका में, उससे 600 माइल्स की दूरी पर है। आओ फटाफट मैप देखते हैं। ये हो गया हमारा वर्ल्ड मैप। साउथ अमेरिका की बात कर रहे हैं तो अभी तो हम देखो ऊपर घूम रहे थे, है ना, यहाँ पे घूम रहे थे जब मायन पेनिनसुला की बात कर रहे थे, सॉरी मायन सिविलाइजेशन की बात कर रहे थे। अब हम यहाँ पे आ गए नीचे साउथ अमेरिका में। आज ना मैप में ज़्यादातर क्वेश्चंस यहीं कहीं हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो साउथ अमेरिका आपको दिख रहा है, यहीं पर एक छोटा सा देश नजर आ रहा होगा इक्वाडोर। इसको जूम कर लेते हैं। तो ये जो छोटा सा देश है इसको जूम करेंगे तो वो कुछ इस प्रकार से दिखाई पड़ेगा। यह है इक्वाडोर। इक्वाडोर से जस्ट आप थोड़ा दूरी पे जाओगे तो छोटे छोटे कई सारे आइलैंड्स का ग्रुप है ये, जिसको गैलापेगोस आइलैंड्स का नाम दिया गया है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। अब आगे आते हैं। तो लोकेशन आप लोगों ने जान ली है। गैलापेगोस आइलैंड्स में दोस्तों 19 छोटे छोटे आइलैंड्स आपको देखने को मिलते हैं, जिसमें से 13 बड़े आइलैंड हैं, 6 छोटे आइलैंड्स हैं। इस प्रकार का पूरा ग्रुप बना हुआ है, ठीक है, जो कि यहाँ पर आसपास में फैले हुए हैं। और यहीं पर बहुत सारे वॉल्केनोज भी देखने को मिलते हैं। वॉल्केनिक इरप्शंस हुए हैं, पहले भी कई बार ज्वालामुखी फटे हैं, जिससे यहाँ पर एक लैंडस्केप बन चुका है। गैलापेगोस आइलैंड्स का पूरा का पूरा रीजन बन चुका है। अगर आप कंपैरिजन करोगे तो काफ़ी यंगेस्ट आइलैंड्स है दोस्तों। काफ़ी सारे आइलैंड्स ऐसे हैं जिनका एग्जिस्टेंस केवल एक मिलियन साल पुराना है, और कुछ आइलैंड्स इसमें ऐसे हैं जो कि पाँच पाँच साल मिलियन, पाँच पाँच मिलियन साल पुराने हैं। तो यंगेस्ट आइलैंड्स की कैटेगरी में भी इनको रखा जाता है। गैलापेगोस आइलैंड्स पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर एक बहुत ऊंची चोटी है, ठीक है, हाईएस्ट पॉइंट है यहाँ का। उस चोटी को बोलते हैं Mount Azul. Very very important, इसको लिंक कर लेना, आपसे पूछा जा सकता है माउंट एजुल कहाँ पर है। तो माउंट एजुल बेसिकली गैलापेगोस आइलैंड्स पर पाँच हज़ार पाँच सौ इकतालीस फीट की ऊंचाई पर एक चोटी है, एक हाईएस्ट पॉइंट है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। क्लाइमेट की बात करेंगे तो ज़्यादा कोई बारिश होती नहीं है, नमी वगैरह काफ़ी कम रहती है, हवा कम रहती है, ठीक है। उसके अलावा इस पर्टिकुलर एरिया को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंक्लूड किया गया था 1978 में ही। बायोडाइवर्सिटी की बात करेंगे तो कई सारे प्रकार के प्लांट्स और एनिमल्स यहाँ पे पाए जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो प्रजातियाँ होती हैं वो इस यहाँ पे एंडेमिक होती हैं। एंडेमिक का मतलब केवल और केवल इसी आइलैंड पर वो जानवरों की प्रजातियाँ पाई जाती हैं, दुनिया में और कहीं नहीं पाई जाती। For example giant Galapagos tortoise, आपको पता होगा पिछले कुछ समय पर ये टॉर्टोइज न्यूज़ में भी था। ये टॉर्टोइज जो आपको दिख रहा है ये साइज़ में बहुत बड़ा होता है, तो गैलापागोस जायंट, पता चला भाई जायंट का मतलब होता है काफ़ी ज़्यादा बड़ा, तो इस प्रकार का जो टॉर्टोइज आपको देखने को मिलेगा ये गैलापागोस आइलैंड पर पाया जाता है। उसके अलावा फ्लाइटलेस कॉर्मोंट है ना, गैलापागोस पेंगुइन हो गए, ये कुछ ऐसे जानवर हैं जो कि केवल और केवल इन्हीं आइलैंड्स पर पाए जाते हैं, उसके अलावा कहीं नहीं पाए जाते, ठीक है। अब यहीं पर एक और टर्म आया था सी माउंट्स, क्योंकि साइंटिस्ट ने सी माउंट्स को भी खोजा है गैलापागोस आइलैंड पर। तो सी माउंट क्या होता है? सी माउंट बेसिकली दोस्तों हमारे समुद्र से, समुद्र के अंदर में जो समुद्र का सतह होता है, जो उसका बेड होता है, वहाँ से एक ऊंची उठी हुई चोटी होती है, ठीक है। उसके अंदर में यहाँ पर कह सकते हो एक माउंटेन होता है, ठीक है, अंडर वाटर माउंटेन कह सकते हो। समुद्र के अंदर के एक पहाड़ को हम लोग सी माउंट्स कह सकते हैं। जैसे आप देख पा रहे हो यह पूरा समुद्र का स्तर है, यहाँ पर ये अंदर से माउंटेन आपको समुद्र के बेड से नजर आ रहा है, सी फ्लोर से ऊपर उठता हुआ नजर आ रहा है, इसी को हम लोग सी माउंट का नाम देते हैं, ठीक है। आगे आते हैं अगले आर्टिकल में, अगेन लोकेशन है, लेकिन अगले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले दोस्तों मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। हमारा छोटा सा टारगेट होता है डेली बेसिस पर, आज भी आपका टारगेट है कि भाई 2000 लाइक्स को आपने पूरे पूरे पहुंचाने हैं, ठीक है। यहाँ पे बात कर रहे हैं गुंडला ब्रह्मेश्वरम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में, इंपॉर्टेंट है सबसे ज़्यादा लोकेशन, ठीक है। तो हाल ही में लगभग 50 से ज़्यादा जो घासों की स्पीशीज़ है वो यहाँ पर आइडेंटिफाई की गई हैं, जिसकी वजह से न्यूज़ में है। तो न्यूज़ के लिए अगर एग्जाम के लिए डायरेक्टली देखें तो सबसे इंपॉर्टेंट है लोकेशन। तो ब्रह्मेश्वरम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है आंध्र प्रदेश के अंदर स्थित है, आंध्र प्रदेश में स्पेशली कुरनूल डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। आंध्र प्रदेश कहाँ पर है तो यह है हमारे इंडिया का मैप, यहाँ पर आपको साउथ में देखने को मिल जाता है, यह है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के साथ में कई सारे स्टेट्स हैं जो कि बॉर्डर को शेयर करते हैं। फॉर एग्जांपल नॉर्थ में आपको उड़ीसा, छत्तीसगढ़ देखने को मिलेगा, उधर के बाद तेलंगाना देखने को मिलेगा, आप वेस्ट में आपको कर्नाटका देखने को मिल जाएगा, साउथ में आपको तमिलनाडु देखने को मिल जाएगा, ठीक है। बात क्लियर हो गई, अब आगे आते हैं। लोकेशन आपने ध्यान रख लिया, ठीक है। दोस्तों ये जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ना, ये दो इंपॉर्टेंट पहाड़ियों की जो पास है उनके बीच में है। एक पहाड़ी है जिसका नाम है मंत्रालमा, दूसरी है नंदी को नंदी कनुमा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर ये जो पूरी पूरा, पूरा का पूरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ना, ये नल्लामला ही जो हिल रेंज है उसमें फैला हुआ है। ये सेंचुरी का जो नाम है ये गुंडला ब्रह्मेश्वरम प्लेट्यू वहाँ पे पड़ता है, उसी प्लेट्यू के बेसिस पर ही यहाँ पर ये नाम रखा गया है। इसको एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था 18 सितंबर 1990 के अंदर में। ये भी आपने थोड़ा बहुत ध्यान, मतलब इतना ध्यान नहीं रखना है इसके बारे में, बस लोकेशन ध्यान रखना कि हाँ भाई ये आंध्र प्रदेश के अंदर में स्थित है।
ठीक है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे नदी की बात करेंगे तो एक नदी है जिसका नाम है गुंडला कमा नदी, वो यहाँ पर इस पूरे सेंचुरी में बहती है। क्लाइमेट की बात करेंगे तो थोड़ा गर्म क्लाइमेट आपको वहाँ पे नज़र आएगा। पेड़ पौधे और अलग अलग जानवरों की प्रजातियाँ यहाँ पर पाई जाती हैं, कुछ ज़्यादा खास नहीं है। अगले आर्टिकल पर आएंगे, अगेन लोकेशन है, यहाँ पर बात की जा रही है पवना रिवर के बारे में। तो पवना रिवर आज के समय पर चर्चा में है। क्यों चर्चा में है? क्योंकि जो बहुत सारे सिटीजन्स हैं, एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने अपनी चिंताएं व्यक्त की हैं क्योंकि यहाँ पर दोस्तों इस नदी के ऊपर एक बहुत ही जहरीली सी फोम लेयर हमको नज़र आ रही है। इस वजह से कहीं ना कहीं पवना नदी चर्चा में और कई सारे एग्जामिनेशंस के अंदर में पवना नदी के बारे में पूछा भी गया है। तो पवना नदी कहाँ पर है? सबसे पहली बात महाराष्ट्र स्टेट के अंदर में आपको देखने को मिलेगा, स्पेशली पुणे डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। कहाँ पर? पुणे के अंदर ये नदी बहती है, ध्यान रखना। तो एक ये जो नदी है बहुत ही पॉपुलर नदी है जो कि पूरे पुणे शहर को अंदर बहती है और कहीं ना कहीं पुणे शहर को जो पिंपरी चिंचवाड़ एरिया है उससे डिवाइड कर देती है, इन दोनों एरिया के बीच में से बहती है। ये नदी कहाँ से निकलती है? तो ये नदी निकलती है वेस्टर्न घाट से, स्पेशली यहाँ पर जो हमारे वेस्टर्न घाट से वहाँ से निकलती है, है ना। जो लोनावाला है वहाँ से छः किलोमीटर की दूरी पर से ये नदी निकल कर आती है। और ये नदी जो है यानी पवना नदी जो है यह भीमा नदी की ही एक ट्रिब्यूटरी है, एक सहायक नदी है, ठीक है। भीमा नदी की सहायक नदी है, उसके साथ साथ मूला रिवर के अंदर ही ये जाकर मिल जाती है पुणे शहर के अंदर। ये भी आपने थोड़ा बहुत आइडिया रखना है, इंपॉर्टेंट है। बाकी अगर हम लोग इसके बारे में कुछ और बेसिक जानकारी लेंगे तो इसके ऊपर एक डैम बनाया गया है इस नदी के ऊपर में, उसका नाम है पवना नागर डैम, ठीक है। तो पवना नागर डैम की बात करेंगे तो एक ग्रेविटी डैम आपको नज़र आएगा, काफ़ी ऊंचाई पर यहाँ पर इसको तैयार किया गया है और इसको इसलिए रेडी किया गया था ताकि जो आसपास के लोकल एरियाज़ हैं वहाँ पर प्रॉपर पानी का सप्लाई किया जा सके, इसलिए यहाँ पर इस पूरे टैंक को रेडी किया गया, सॉरी इस डैम को रेडी किया गया, ठीक है। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगले आर्टिकल में अगेन लोकेशन बोलीविया भी चर्चा में है दोस्तों। क्यों? बोलीविया में हाल ही में यहाँ पर बोला है कि हम अपने जो रिलेशन है वो इसराइल के साथ में तोड़ रहे हैं और बोलीविया ने अपने रिलेशंस इसराइल के साथ में तोड़ भी दिए हैं। क्यों? क्योंकि इसराइल ने गाज़ा पट्टी के ऊपर अटैक किया है और गाज़ा पट्टी का दोस्त है, पैलेस्टीन का दोस्त है बोलीविया। तो बोलीविया ने अपने रिलेशंस इसराइल के साथ में तोड़ दिए हैं, इस वजह से ये न्यूज़ में है। बोलीविया दोस्तों यहाँ पे ऑफिशियली अगर हम लोग बात करेंगे तो एक लैंडलॉक कंट्री है। कहाँ पर है? अगेन साउथ अमेरिका में। फटाफट आओ इसका लोकेशन देखते हैं। साउथ अमेरिका ये पर्टिकुलर पोर्शन मैं बोला था ना, आजकल आज जो है हम यहीं पे घूम रहे हैं आसपास। अभी हम लोग यहाँ पे गैलापेगोस देखे, मायन सिविलाइजेशन देखा, फिर अब बात कर रहे हैं बोलीविया की। तो ये ब्राज़ील है, है ना, और जहाँ पे अमेजन के जंगल आपको नजर आते हैं। अमेजन के जंगल बहुत बड़े जंगल हैं जो कि यहाँ पर फैले पड़े हैं। कुछ हिस्सा अमेजन का जंगल का जो है वो बोलीविया में भी आता है। तो बोलीविया बीच में आपको एक छोटा सा पिंक कलर का देश दिख रहा होगा। अगर हम बोलीविया को जूम करके देखें तो ऐसा देखने को मिलेगा। इसकी कैपिटल है ला प्लास, ला पाज। और बोलीविया के आसपास कौन कई सारे जो कंट्रीज़ हैं जो कि अपने बॉर्डर को शेयर करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ब्राज़ील है, इसके ईस्ट में, पेरू है इसके यहाँ पर वेस्ट में, साउथ में चिली नज़र आएगा, अर्जेंटीना नज़र आएगा, पैराग्वे नज़र आएगा। तो दोस्तों यहाँ पर ये सारी की सारी जो कंट्रीज़ हैं जो बोलीविया के साथ में अपने बॉर्डर्स को शेयर करती हैं। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो जो बोलीविया है, नाम इसका कैसे पड़ा बोलीविया? तो बोलीविया के अंदर में एक इंडिपेंडेंस फाइटर थे, देश की आज़ादी के लिए यहाँ पर एक व्यक्ति लड़ रहे थे जिनका नाम है साइमन बोलीवर। तो इन्हीं के नाम के ऊपर रखा गया बोलीविया। ये जो देश है यहाँ पर एंडीज़ माउंटेन्स भी पड़ते हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए दोस्तों जो एंडीज़ माउंटेन्स हैं, एंडीज़ की जो पहाड़ियाँ हैं वो हमारे इसी साउथ अमेरिका में स्पेशली जो हमारा वेस्टर्न वाला रीजन है वहाँ पर पूरी तरह से फैली हुई हैं। और यहीं पर बोलीविया वाला रीजन भी आता है। तो बोलीविया में आप देख पाओगे बोलीविया के बहुत बड़े एरिया को ये जो एंडीज़ वाली पहाड़ियाँ हैं, जो ये माउंटेन्स है वो यहाँ पे कवर करते हैं। ठीक है, उसके अलावा जो वन थर्ड हिस्सा इस देश का वो यहाँ पर एंडियन माउंटेन रेंज के अंदर में आता है। इसके आसपास के देश कौन कौन से आपको बता दिया है, Argentina, Brazil, Chile, Paraguay, Peru यहाँ पर इसके साथ में बाउंड्रीज को शेयर करते हैं। आगे आते हैं, कैपिटल की बात करेंगे तो इसकी कैपिटल कॉन्स्टिट्यूशनल कैपिटल है सोकर, और बाकी यहाँ पर इसकी जो गवर्नमेंट बैठती है वो वाली कैपिटल है लापाज। ठीक है, तो जो बोलीविया है, बोलीविया यहाँ पर अगर हम लोग देखें इसका इतिहास समझने की कोशिश करें तो लगभग फिफ्टींथ और सिक्सटींथ सेंचुरी के समय पर यहाँ पर एक पूरा का पूरा सिविलाइजेशन हुआ करता था, और उस सिविलाइजेशन का, उस सिविलाइजेशन को बोलते थे इंका। और इंका सिविलाइजेशन ने ही पूरे रीजन को पूरी तरह से कंट्रोल किया, उस समय पर शासन किया। लेकिन समय जैसे बढ़ता रहा, समय आया 1538 का। तो 1538 में एक स्पैन, स्पेन ने, जो स्पेनिश लोग थे उन्होंने यहाँ पर इस पूरे आइलैंड के ऊपर कब्जा कर लिया। ठीक है, और पूरी टेरिटरी के ऊपर यहाँ पे कंट्रोल अपना हासिल कर लिया। फिर उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप कह सकते हो जो स्पेनिश रूल था 1825 में, है ना, उससे यहाँ पर ये बाहर आ जाता है पूरा आइलैंड। और इसका जो इतिहास है वो यहाँ पर इतना खतरनाक होता है कि कई बार इसमें तख्ता पलट होता है, कई बार कू होता है। आखिरी जो तख्ता पलट हुआ था वो 1978 में हुआ था। फिर बाद में इनकी पूरी सरकार बैठाई गई, डेमोक्रेटिक सिविलियन रूल आया 1982 के अंदर में। फिर जो सरकार है वो यहाँ पर इनका जो गवर्नमेंट सिस्टम है वो रिपब्लिक सिस्टम है। इनका जो नया कॉन्स्टिट्यूशन है वो यहाँ पर बोलता है बोलीविया एक सोशल यूनाइटे-, यूनिटेरियन स्टेट है। ठीक है, इसके जो हेड ऑफ गवर्नमेंट होते हैं वो प्रेसिडेंट होते हैं। यहाँ की करेंसी की बात करेंगे तो बोलीवियन बोलीवियानो ये करेंसी का नेम है। भाषा की बात करेंगे तो लगभग 37 इसकी ऑफिशियल लैंग्वेजेस है, 37 भाषाएं हैं, जिसमें स्पेनिश भी यहाँ पर एक भाषा आपको देखने को मिल जाती है। ठीक है, आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। यहाँ पे बात की जा रही है दोस्तों ल्यूसी मिशन के बारे में, अगेन इंपॉर्टेंट आर्टिकल। अब ये हमारा GS paper number 3 science and tech के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो नासा का ये मिशन है ल्यूसी मिशन। तो ल्यूसी स्पेसक्राफ्ट ने सक्सेसफुली कह सकते हो अपना पहला जो एस्टेरॉइड है जिसका नाम है दिनके, दिनकिनेश, इस एस्टेरॉइड का यहाँ पर चक्कर लगा लिया है। ठीक है, पहले एस्टेरॉइड का डिस्टेंस कवर कर लिया है, इस वजह से ल्यूसी मिशन चर्चा में है। दोस्तों यहाँ पे पता है ल्यूसी मिशन को आज नहीं लॉन्च किया है, बहुत पहले लॉन्च किया गया था।
ये नासा का मिशन है जहां पर नासा का मेन मकसद है कि जुपिटर के आसपास के जो बहुत बड़े बड़े रॉकी पार्टिकल्स है, जुपिटर के ऑर्बिट पर जो चट्टानें तैर रही हैं, उन चट्टानों को एक्सप्लोर करना, उनके बारे में जानकारी लेना। और ल्यूसी मिशन को दोस्तों यहाँ पे लॉन्च किया गया था 16 अक्टूबर 2021 में। कहाँ से? यूएस के फ्लोरिडा से। ठीक है, तो ये 12 साल का मिशन है जहाँ पर मेन मकसद है कि भाई यहाँ पर जो हमारी एस्टेरॉइड बेल्ट है उसको ऊपर एनालिसिस करना, प्लस यहाँ पे जो ट्रोजन्स होते हैं उसके ऊपर एनालिसिस करना। अब एस्टेरॉइड बेल्ट कौन सी हो तो यहाँ पर आपको पता होगा हमारे सोलर सिस्टम में, हमारे सौर मंडल में मार्स और जुपिटर के बीच में कई सारी चट्टानें तैर रही हैं, कई सारी पूरी चट्टानों की एक बेल्ट बनी हुई है, इसको एस्टेरॉइड बेल्ट बोलते हैं। और उसी प्रकार से यहाँ पर आपको ये भी पता होना चाहिए जो जुपिटर नाम का प्लैनेट है दोस्तों, जुपिटर जो चक्कर लगा रहा है सन का, जुपिटर के ऑर्बिट पर, जुपिटर के आगे और जुपिटर के पीछे भी कई सारे इसी प्रकार के जो रॉकी पार्टिकल्स चट्टाने हैं वो तैरती रहती हैं जुपिटर के आगे पीछे। इन्हीं को हम लोग ट्रोजन बोलते हैं, ध्यान रखना। ठीक है, तो जुपिटर के ऑर्बिट पर जो एस्टेरॉइड होते हैं उनको ट्रोजन्स बोला जाता है, बाकी मार्स और जुपिटर के बीच में जो बेल्ट होती है वो एस्टेरॉइड बेल्ट कहलाती है। तो ल्यूसी क्या करने वाला है? ल्यूसी मिशन यहाँ पर इसका मेन मकसद है कुछ एस्टेरॉइड्स को एक्सप्लोर करना प्लस ट्रोजन्स को एक्सप्लोर करना। ट्रोजन्स क्या होते हैं ऑलरेडी हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं, तो कोई खास यहाँ पे पॉइंट ऐसा बचा नहीं है। ठीक है, आगे आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में दोस्तों एलिफेंटा केव्स के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है। एलिफेंटा केव्स यानी जीएस पेपर नंबर वन हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल। तो रिसर्चर की पूरी एक टीम है, उन्होंने हाल ही में दो रॉक कट शैवाइट टेम्पल की जो केव्स हैं, जो गुफाएं हैं, वो यहाँ पर डिस्कवर करी हैं। वो गुफाएं एलिफेंटा की गुफाओं से भी काफ़ी ज़्यादा पुरानी हैं। वो कहाँ पर हैं? रत्नागिरी के पास में, इस वजह से ये चर्चा में है। ठीक है, तो इस वजह से एलिफेंटा केव्स यहाँ पे न्यूज़ में आ चुका है। तो एलिफेंटा केव्स देखोगे तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर गुफाएं देखने को मिलती हैं आपको मुंबई के अंदर में, स्पेशली जो आप गेटवे ऑफ इंडिया जाओगे ना तो उसके पीछे है, थोड़ा दूरी डिस्टेंस कवर करने के बाद में जो एलिफेंटा केव्स है वो हमारी आ जाती हैं। तो एलिफेंटा केव की बात अगर हम करें तो एक रॉक कट आर्किटेक्चर है। जो चट्टान है दोस्तों, उस चट्टान को काट कर पूरी गुफाएं बनाई गई हैं और उसी चट्टान के अंदर में कई सारी मूर्तियां आपको देखने को मिल जाती हैं। उन सब स्कल्पचर्स को भी यहाँ पर उन्हीं चट्टान में काट कर बनाया गया है। तो रॉक कट आर्ट और आर्किटेक्चर है। मिडिवल इंडिया के समय का यहाँ पर आर्किटेक्चर है। एलिफेंटा की जो गुफाएं हैं ये वेस्टर्न इंडिया स्पेशली जैसा मैंने बोला मुंबई में स्थित हैं। ठीक है, ये जो रॉक कट एलिफेंटा केव्स हैं दोस्तों, इनको बनाया गया है कब? लगभग फिफ्थ से लेकर सिक्स सेंचुरी एडी के समय पर इनको तैयार किया गया। ज़्यादातर जो गुफाएं हैं वो भगवान शिव जी को यहाँ पे डेडिकेट की गई हैं, ऐसा मेंशन किया जा रहा है। इन गुफाओं में भी दो पर्टिकुलर ग्रुप्स हैं, दो अलग अलग ग्रुप्स हैं। पहला ग्रुप में यहाँ पर पांच हिंदू केव्स हैं, ठीक है, और सेकंड ग्रुप में यहाँ पर दो बुद्धिस्ट केव्स आपको देखने को मिल जाती हैं।
ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत ज़्यादा आर्ट वर्क किया गया है, लेकिन इसमें इतना पुरानी ये गुफा है कि ज़्यादातर जो आर्ट वर्क है वो ख़राब हो चुका है। आप देख पाओगे कई सारी जगह से ये डैमेज हो रहा है, कई सारी जगह से यहाँ पे टूट फूट गया गया है, कुछ कुछ चीज़ें पूरी तरह से गायब हो चुकी हैं। ठीक है, वो भी हमको नजर आ रहा है। ये जो केव्स हैं, ये केव्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानी जाती हैं कुछ इंपॉर्टेंट इमेजेस के लिए। यहाँ पे कुछ और नक्काशियाँ की गई हैं, कुछ और मूर्तियाँ बनाई गई हैं, जिसमें त्रिमूर्ति हमको देखने को मिलती है, तीन सर वाली मूर्ति। ठीक है, ये आपको नजर आएगी। शिव जी की मूर्तियां आपको देखने को मिलेंगी। ठीक है, अर्धनारेश्वर का रिप्रेजेंटेशन देखने को मिलेगा। अर्धनारेश्वर आपको पता है शिव पार्वती जी एक एक ही बॉडी के अंदर में रिप्रेजेंट करते हैं, उसको हम अर्धनारेश्वर बोलते हैं। ठीक है, तो दोस्तों एलिफेंटा केव जो है ये भी यूनेस्को का जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है ये कहलाता है। ठीक है, चलो आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अभी जिसका आप में से कई सारे लोग वेट कर रहे होंगे कि सर थंबनेल वाला आर्टिकल कब कवर करोगे, आ गया हमारा थंबनेल वाला आर्टिकल। हम बात कर रहे हैं कवा आइजन के बारे में। तो कवा आइजन क्या है और मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ, थोड़ा इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, ध्यान से सुनना इंपॉर्टेंट है। अगेन लोकेशन ही आ गई। कॉपरनिकस सेंटिनल टू मिशन, ये एक मिशन है जो कि अंतरिक्ष में भेजा गया है। ठीक है, तो इस मिशन ने क्या किया है, कुछ पिक्चर कुछ फोटोज खींच के भेजी हैं हमारे पृथ्वी की, और अभी रिसेंटली जो कुछ इमेजेस आई हैं उसमें से कवा आइजन क्रेटर का इमेज भी आया है। ये कवा आइजन क्रेटर एक बहुत बड़ा गड्ढा है, उसके ऊपर यहाँ पर ये झील बनी हुई है काफ़ी ऊंचाई पर। एक ज्वालामुखी है जो फूट गया है, उसके अंदर गड्ढा बन चुका है, उसी के ऊपर यहाँ पर ये झील तैयार हो चुकी है। ठीक है, काफ़ी खूबसूरत सी झील यहाँ पर ये देखने को मिल रही है। इस प्रकार के फोटोज हमको यहाँ पे नजर आ रहे हैं। तो कवा आइजन क्या है, एक प्रकार का आपको बताना है वॉल्केनिक क्रेटर लेक है। ठीक है, ज्वालामुखी जिसमें बीच में गड्ढा हो चुका है और वो झील बन चुकी है। ये कहाँ पर स्थित है, location is very very important, Indonesia में। इंडोनेशिया में यहाँ पर दोस्तों ये झील देखने को मिलती है। ठीक है, इसका जो मेन अट्रैक्शन है वो है इसका कलर। पता है इसका कलर चेंज होता रहता है। इसका जो कलर है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हमको नज़र आता है। क्यों? क्योंकि इस आ, इसके अंदर में सल्फ्यूरिक एसिड बहुत ज़्यादा है। सल्फ्यूरिक एसिड के साथ साथ दोस्तों आप कह सकते हो इस पानी में बहुत सारे मिनरल्स मिले हुए हैं। सल्फ्यूरिक एसिड के साथ इस पानी में ढेर सारे मिनरल्स हमको देखने को मिलते हैं। ये झील अपने आप में बहुत बड़ी है, एसिडिक क्रेटर है पूरे वर्ल्ड के अंदर में। इस झील को भी यूनेस्को वर्ल्ड बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर में इंक्लूड किया गया है। ये जो आइजन वोल्केनो है, ये जो आप कह सकते हो पूरा का पूरा ज्वालामुखी है, ये अभी भी एक्टिव ज्वालामुखी है, कभी भी विस्फोट हो सकता है, अभी भी एक्टिव ज्वालामुखी है, ध्यान रखना। और ये वोल्केनो सल्फर गैसेस को रिलीज करता है, सल्फर गैसेस जिसकी वजह से यहाँ पर ये ब्लू कलर की नजर आती है। सल्फर गैसेस क्या करती है, ब्लू कलर की फ्लेम, ब्लू कलर का धुआं इसमें प्रोड्यूस करती है, स्पेशली रात में। स्पेशली हमको रात में यहाँ पर आप कह सकते हो ब्लू कलर का धुआं देखने को मिलता है। ये जो फ्लेम्स हैं इसको ब्लू फायर के नाम से भी दोस्तों हम जानते हैं।
ठीक है, ये जो एरिया इसके आसपास का देखने को मिलता है कावा आइजन का, इसको हम लोग ट्रेडिशनल सल्फर माइनिंग के लिए भी जान, जानते हैं, ध्यान रखना। तो आपसे पूछा जाएगा कि आखिरकार कावा आइजन क्या जो ये नीला पानी होता है, इस नीले पानी के पीछे का रीज़न क्या है, तो वो रीज़न है सल्फ्यूरिक एसिड, ध्यान रखोगे ना। चलिए, सल्फर गैसेस भी यहाँ पर इस वॉल्केनो रिलीज करता है। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। सॉरी, ये इस प्रकार का फोटो आपको रात में देखने को मिलता है, नीला नीला यहाँ पर एक तरीके से लावा निकलता हुआ नजर आ रहा है। ठीक है, तो ये क्या है, ये जो आपको गैस दिख रही है ये भी यहाँ पर ब्लू कलर की नज़र आ रही है, ये सब सल्फ्यूरिक एसिड है जिसकी वजह से यहाँ पर ये नीला कलर का नजर आ रहा है और ब्लू फ्लेम्स हमको नजर आ रही हैं। ठीक है, चलिए आते हैं उसके बाद में अपने प्रैक्टिस क्वेश्चंस के ऊपर। अगर आपने अच्छे से पूरे लेक्चर को सुना है तो आप रेडी हो इस टेस्ट को देने के लिए, तैयार हो ना? चलो वन टू थ्री स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन कि consider the following statements regarding Bolivia. Bolivia को लेकर दोस्तों दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि बोलीविया एक लैंडलॉक कंट्री है जो कि साउथ अमेरिका में स्थित है। ठीक है, यानी लैंडलॉक मतलब इसके आसपास चारों तरफ देश हैं, कोई समुद्र से ये टच नहीं करता। सेकेंड स्टेटमेंट, जो ये बोलीविया है ये अमेजन बेसिन के अंदर में ही लोकेटेड है। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option number A one only, B two only, C दोनों सही है, डी दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। यहाँ पर दोस्तों एलिफेंटा केव्स को लेकर दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि Elephanta caves rock cut caves हैं जो कि वेस्टर्न इंडिया में स्थित हैं। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि ये सारी की सारी गुफाएं, ऑल सारी की सारी गुफाएं बुद्धिज्म को डेडिकेट की गई हैं। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, B two only, C दोनों सही है या डी दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है गैलापेगोस आइलैंड्स को लेकर। तो गैलापेगोस आइलैंड्स के रेफरेंस में तीन स्टेटमेंट्स है, बताना है इनमें से कितने स्टेटमेंट सही है, how many पूछा गया है। तो पहला स्टेटमेंट बोलता है कि गैलापेगोस आइलैंड इक्वेटर, जो हमारा कह सकते हो पैसिफिक ओशन है दोस्तों, पैसिफिक ओशन में सिचुएटेड है, इक्वेटर के जस्ट दूसरे साइड में। बाकी यहाँ पर जो माउंट एजुल है, माउंट एजुल एक सबसे हाईएस्ट पॉइंट है गैलापेगोस आइलैंड्स का। थर्ड पॉइंट, गैलापेगोस आइलैंड को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का एक डेजिग्नेशन भी दिया गया है। तो बताओ तीनों स्टेटमेंट में से कितने स्टेटमेंट सही हैं? ऑप्शन नंबर ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन नंबर सी तीनों सही हैं या ऑप्शन नंबर डी सब गलत हैं। मैं आपको बता दूं जो पहला वाला स्टेटमेंट है, वैसे तो आप समझ चुके होंगे, हाँ बिल्कुल गैलापागोस आइलैंड पैसिफिक ओशन में ही है, बट मैं आपको ये बताना भूल गया हूँ, बट वो पैसिफिक ओशन ही था जहाँ आपने देखा है। ठीक है, तो ये वाला जो पहले वाला स्टेटमेंट है वो सही है, मैं आपको यहीं पे बता देता हूँ, बाकी आप अपने हिसाब से पूरे क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है पवना रिवर हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिली है, ये कौन से शहर से बहती है? Option number A Hyderabad, B Bengaluru, C Bhopal या फिर डी पुणे। बताओ इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। अगले प्रश्न में पूछा गया है नासा का जो ल्यूसी मिशन है यह हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, इस ल्यूसी मिशन का मेन मकसद क्या है, क्या स्टडी करना, क्या अध्ययन करने का मेन कार्य है? Option number number one Mars topography, B earth का एटमॉस्फेयर, सी ट्रोजन एस्टेरॉइड्स या डी सैटर्न रिंग। तो बताओ इसका यहाँ पर सही उत्तर क्या होना चाहिए।
अगला थोड़ा इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन, कवा आइजन हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, ये क्या है? ऑप्शन नंबर ए, क्या ये रेयर ब्लू डायमंड है, बी वॉल्केनिक क्रेटर लेक है, सी एक बटरफ्लाई की स्पीशी है, या फिर एक मार्शल आर्ट है। तो बताओ इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। तो दोस्तों ये थे हमारे सारे के सारे क्वेश्चंस। I hope आप लोगों ने मैक्सिमम क्वेश्चंस को बिल्कुल सही सही अटेम्प्ट किया होगा। एक एक करके सारे क्वेश्चंस के आंसर्स को देखना हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। आप लोगों को पहले मैं सभी क्वेश्चंस के मैंने बता दिए हैं, फिर अब एक साथ में लास्ट वाले क्वेश्चन से आंसर बताना शुरू करूंगा। आप सबको रीमैच करना और चेक करना कितने क्वेश्चन सही किए और कितने गलत किए हैं। तो आखिरी क्वेश्चन से आंसर को देखना शुरू करेंगे। बात की जा रही है कवा आइजन, हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, तो ये क्या है? तो आपको पता होना चाहिए एक प्रकार का वॉल्केनिक क्रेटर लेक है, बताया था ना, एक ज्वालामुखी जिसके ऊपर यहाँ पे गड्ढा हो चुका है, एक बहुत बड़ा जो झील है वो हमको यहाँ पर देखने को मिलता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे यहाँ पर पूछा गया था, नासा का जो ल्यूसी मिशन है वो हाल ही में न्यूज़ में है, इसका मेन पर्पस क्या है, क्या अध्ययन करने का है? तो वह है ट्रोजन एस्टेरॉइड्स। आपको पता होना चाहिए ट्रोजन एस्टेरॉइड्स कौन से एस्टेरॉइड्स होते हैं, जो जुपिटर प्लैनेट होता है ना, जुपिटर जिस ऑर्बिट पर घूम रहा होता है दोस्तों, उस ऑर्बिट पर जो यहाँ पर एस्टेरॉइड्स होते हैं उनको हम लोग ट्रोजन एस्टेरॉइड्स बोलते हैं। तो ट्रोजन एस्टेरॉइड्स के अध्ययन के लिए, उनको एक्सप्लोर करने के लिए जो नासा ने अपना ल्यूसी मिशन है वो यहाँ पर सेंड किया था अक्टूबर 2021 में। फिर आपसे पूछा गया पवना नदी जो हाल ही में न्यूज़ में है कौन से शहर से गुजरती है, तो इसका सही उत्तर है option number D, Pune city से यहाँ पर ये गुजरती हुई जाती है। आज के समय पर काफ़ी चर्चा में है क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टॉक्सिक फ्यूम्स क्रिएट हो रहे हैं। फिर आपसे पूछा गया गैलापागोस आइलैंड्स को लेकर बताओ, तीन स्टेटमेंट है, इनमें से कितने स्टेटमेंट सही हैं? तो दोस्तों यहाँ पे तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं। पढ़ाया था ना गैलापागोस आइलैंड्स के बारे में, पैसिफिक ओशन में इक्वाडोर के जस्ट थोड़ी सी दूरी पर वो स्थित है। माउंट एजुल के बारे में बताया, सबसे हाईएस्ट पॉइंट है गैलापागोस आइलैंड्स का। और गैलापागोस आइलैंड्स को यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट का डेजिग्नेशन भी दिया गया है। That is why option number C all three is the correct answer. फिर आपसे पूछा गया एलिफेंटा केव को लेकर बताओ, दो स्टेटमेंट है, कौन सा सही है? तो केवल पहला वाला सही है, बाकी सब गलत है। केवल पहला वाला सही है, क्यों? क्योंकि एलिफेंटा केव्स आपको पता है दोस्तों रॉक कट केव्स है जो कि वेस्टर्न इंडिया में स्थित हैं, बट दूसरा वाला गलत है क्योंकि सभी केव्स बुद्धिज्म को डेडिकेट नहीं की गई हैं। केव्स में दो ग्रुप्स हैं, एक ग्रुप यहाँ पर हिंदुइज्म को डेडिकेट किया गया है, हिंदू केव्स हैं, और दूसरी बुद्धिज्म वाली केव्स आपको नजर आती हैं। फिर यहाँ पे आपसे पूछा गया बोलीविया को लेकर बताओ, दो स्टेटमेंट है, कौन सा सही है? दोनों के दोनों सही हैं। That is why option number C is the correct answer. क्यों? बिल्कुल बोलीविया एक लैंडलॉक कंट्री है, बिल्कुल बीचों बीच में आता है, चारों तरफ इसके अलग अलग देश हैं। बाकी अमेजन बेसिन के अंदर में यहाँ पर ये लोकेटेड है। अभी मैंने आपको बताया भी था अमेजन के जो जंगल है वो यहाँ पर फैले हुए हैं बड़े एरिया में, जो कि बोलीविया के को भी क्रॉस करते हुए नजर आते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये था हमारा पूरा का पूरा डिस्कशन। I hope आपको मजा आया होगा। तो क्या स्कोर आया है आपका, ज़रा फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।